सिद्धू मुसे वाड़ा दे कतल केस दे विच नित नमे खुलासियाने कोली जांच एजंसियान दी पोल देखो 15 महीने बाद भी नहीं हुए हथियार प्रामन सत शिर्यकाल ची उमीद कर दियां तुसी ठी लगातार पंजाबी गायट सिद्धू मुसे वाड़ा कतल केस दे विच नमे खुलासियान देनाल साबित हो रहा है कि आखिर जांच किस पर दर दी चाल रही है तो इस मामलेद विच नमे खुलासिया हो रही है चुकि इस शारा कारे ने इस गल्दे फल की इस केसी जड़िये जांच आओ काफी मठी रफ्तार देना चल रही है शेशूटरां दे विचो चारां दे फलों वर्ते के हथियारा नो प्रामत भी नहीं कर सकिया तो इस तो पहला आज सी कि इस महीने दे शुर्फा दे विच अवजर बाईचान तो लेंदे के मुख साजिश काड़यां दे विच एक सजिन थापां तो पुछ परता दे दुरान एना हथियारां दे पारे खुलासा हो जावेगा पर चार हफते बीटके ने अजे तक कोई कारफाई नहीं हो या ते ना ही हथियारां दे पारे कुछ पता लग सकिया तो जानकारी मिल रहिया कि जेसरी के दे नाल बती पोर अजे 9 mm पिस्टला ओबरामत किता गया तो मुल्सम था पर ने भी दस्या सी कि कातल तो पहला कई हफते पहला शूटर किते लुके होई सी किते ट्रेनिंग ले सी अते हाला कि फोज मेडियूल दे हथियारां पारे कोई स्राग नहीं दिता गया तो इस तो पहला भी दोश लगाया जा रहे सी कि फोजी या फिर बलारो कार मेडियूल शूटरा ने वार्दात वड़ी थांतो पजण फेले सिरसाजीले दे विच पहला तो ही तै किती कि थांती हथियार लुको ओती दे सा सो थे लगातार इस तो मामली दिरिच कारफाई दे मांग किती जा रहे है पर लगातार परिवार भी इनसाफ दे मांग कर रहे है तो थे लगातार जिस तरीके दे नाल नमिनमे कुलास्य हो रहे है तो लगता है कि इस दे नाल जडिया जांच दी रफ्तारा ओ जडिया काफी ज़्यादा तिम्ही चाल रही है, सो देखना होवेगा कदो सिद्धू मुँसे फालानों इन्साफ मिलता है सो तो हानुए जानकारी की में लगी दूसे सानुँ लाइक शेल टे कोमेंट ते रही चिरूर दा सकते हो